हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में और आज हम शुरू कर रहे हैं एक और बेहतरीन कॉमिक्स जिसका नाम है chitrakamani. Chitrakamani कॉमिक्स का पहला भाग हमने यहाँ, पहले भाग में हमने यहाँ तक की कहानी कंप्लीट कर चुके हैं दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं दूसरा भाग बिना समय गंवाए। ठीक उसी समय सारंग नगर की के राजा पीयूषधर समीप के राज्य के एक समारोह में भाग लेकर अपने नगर की ओर लौट रहे थे। तेज आंधी ने उन्हें भी घेर लिया। अरे कुछ देर पहले तो मौसम कितना अच्छा था, अचानक यह तेज आंधी कैसे चल पड़ी? ओह साय साय। तेज आंधी और बादल की गर्जन ने रथ के घोड़े को इतना भयभीत कर दिया कि वे बिदक कर तेजी से दौड़ पड़े। ओह रुको रुको। घोड़ा एक बार दौड़े तो फिर रुकने का नाम नहीं लिया। देखते देखते घोड़े रथ को लेकर कोसों दूर पार कर गए। राजा पीयूषधर अपने अंगरक्षकों से बिछड़ गया और तभी खटाक ओ रथ से गिरकर राजा बेहोश हो गया। उधर आंधी के चलते अभी कुछ देर हुई थी कि तभी आकाश पर बहुत से गिद्ध मंडराने लगे। ओह तो यह आंधी गिद्धों ने चलाई है, इसका मतलब यह यज्ञ को पूरा नहीं होने देंगे। अरे गिद्ध आ गए, भागो भागो। ओह ये अब क्या करें। पलक झपकते ही गिद्धों ने मरे जानवरों को यज्ञवेदी पर डालना शुरू कर दिया। धड़ धड़ धड़ा। ओह सब अपवित्र कर दिया, अब मुझे दोबारा यज्ञ करना पड़ेगा। अगले क्षण गिद्धराज महर्षि के समीप खड़ा था। लेकिन अब हम तुम्हें दोबारा यज्ञ के लिए कष्ट नहीं करने देंगे। नाग हमारा भोजन है, तुम हमें नागों को खाने से नहीं रोको सकते। तुम तुरंत यहाँ से चले जाओ, नहीं तो मैं तुम सबको जलाकर भस्म कर दूँगा। लेकिन अभी महर्षि कुछ कर पाते कि तभी गिद्धराज तेजी से उन पर झपट पड़े। ओह मारो मारो। अगले ही क्षण महर्षि की गर्दन उसके शरीर से अलग पड़ी थी। सेनापति, यह तो मर गया, अब तुम सब नागों को पकड़कर ले चलो, बहुत दिनों से किसी नाग को नहीं खाया। ओह बचाओ। ओह नागों को पकड़कर गिद्धराज अपने साथ ले गया। गिद्धों के वहां से जाते ही आंधी रुक गई। अभी कुछ देर बाद नागप्रिया उस आश्रम में आश्रम के पास पहुंची और जब नागप्रिया यज्ञवेदी की दुर्दशा देखी तो वह कांप उठी। नहीं नहीं, यह नहीं हो सकता। यज्ञवेदी पर मरे हुए जानवर और महर्षि का शव, ओह ब्रह्मा, यह सब कैसे हुआ, किसने किया? एक एक भी नाग यहाँ नहीं, अवश्य ही यहाँ दुष्कर्म गिद्धों ने किया होगा। उन्होंने ही महर्षि की हत्या की होगी और नागों को भी पकड़ कर ले गए होंगे। उधर राजा पीयूषधर को जब होश आया तो आंधी बंद हो चुकी थी। वह चौंक कर उठ बैठा। अरे कैसा विचित्र आंधी चली थी। इस आंधी ने मेरे रथ को यहाँ ला पटका और ना जाने मैं कितनी देर तक बेहोश पड़ा रहा। अब मुझे शीघ्र ही नगर की ओर चलना चाहिए। और फिर रथ पर सवार हो राजा ने प्रयत्न किया। उधर महर्षि के आश्रम के पास दूर से किसी रथ को उस ओर आते देख नागप्रिया चौंक पड़ी। ओह कोई मनुष्य आ रहा है, उसके यहाँ पहुंचने से पहले मैं अपना रूप परिवर्तित कर ना, नागरथ को अदृश्य कर देती हूँ। राजा पीयूष ने समीप पहुँचने पर नागप्रिय को देखा तो आश्चर्य से सोचने लगा, अरे यह सुंदर युवती कौन है और यहाँ क्या कर रही है? यज्ञवेदी पर मरे हुए जानवर महर्षि का शव किसने यह दुष्कर्म किया है? सुबुक राजा पीयूषधर ने नागप्रिय के पास जाकर कहा, सुंदर युवती तुम कौन हो? इस यज्ञ को किसने नष्ट किया है? ओह, सच बोलने में मैं किसी मुसीबत में ना फंस जाऊँ, इसलिए मैं झूठ बोल देती हूँ। कुछ देर नागप्रिय ने कहा, मैं महर्षि की बेटी मधुप्रिया हूँ। मेरे पिता यज्ञ कर रहे थे कि कुछ लोग ने आकर यज्ञ वेदी को अपवित्र कर दिया और मेरे पिता की हत्या कर दी। सुबुक, ओह, यह तो बहुत अनर्थ हुआ। तुम मेरे साथ चलो, मैं यहाँ का राजा पीयूषधर हूँ, तुम्हें महल में संरक्षण मिलेगा। नहीं नहीं, मैं आपके साथ नहीं जा सकती, मुझे यहीं जंगल में रहना है, मैं अपने पिता की याद में जीवन गुजार लूँगी। महर्षि की मृत्यु के पश्चात तुम इस निर, निर, निर्ज, निर्जन वन में अकेली कैसे रहोगी? नहीं, तुम मुझे इस निर्जन वन में अकेला नहीं छोड़ सकते, हम तुम्हें महल में ले जाएँगे। नागप्रिया के बार बार मना करने के बावजूद राजा पीयूषधर उसे रथ में बैठाकर नगर की ओर चल दिया। ओह, अब क्या होगा? मैं नागलोक कैसे लौट सकूँगी? बहुत सुंदर है, महल में ले जाकर इससे विवाह कर लूँगा। नगर में पहुंचकर राजा ने कुछ सैनिकों को भेजकर महर्षि के शव का अंतिम संस्कार करा दिया। अगले दिन राजा पीयूषधर ने नागप्रिया से विवाह कर लिया। उधर नागलोक में जब कई दिन तक नागप्रिया नहीं लौटी तो नागराज बेचैन हो बैठे। तभी उन्हें एक गुप्त समाज गुप्तचर ने महर्षि की हत्या की सूचना दी। महाराज, गिद्धों ने महर्षि की हत्या करके यज्ञवेदी को अपवित्र कर दिया और नागप्रिया का कुछ पता नहीं चल रहा है। नहीं नहीं, यह कैसे हो सकता है? नागप्रिया के होते गिद्ध यज्ञवेदी के पास भी नहीं जा सकते थे, फिर उन्होंने महर्षि की हत्या कैसे कर दी? लेकिन पिताजी, यह भी तो संभव हो सकता है कि नागप्रिय के पहुँचने से पहले गिद्धों ने महर्षि पर आक्रमण करके उन्हें मार डाला हो और नागप्रिया पृथ्वी पर किसी दूसरे संकट में फंस गई हो। हाँ, यह भी हो सकता है। तुम जल्दी से पृथ्वी पर जाकर नागप्रिय का पता करो। लेकिन अभी नागकेतु वहाँ से पलटकर चलता ही कि तभी एक नाग सैनिक दौड़ता हुआ आया। हफ हफ महाराज, गिद्धों ने आक्रमण किया है। इस बार गिद्ध भारी संख्या में आए हैं। ओह नागकेतु, गिद्धों के आक्रमण का अर्थ है कि उन्हें ही महर्षि की हत्या की है और ये वे यह भी जान गए हैं कि नागप्रिय अब नागलोक में नहीं है।
पिताजी, हमें यूँ निराश होकर नहीं बैठना चाहिए। निसंदेह हम गिद्धराज से नहीं लड़ सकते, लेकिन यूँ साहस छोड़ देने से तो गिद्धराज पूरे नागलोक का विनाश कर देंगे। तुम ठीक कहते हो बेटे, सेनापति से कहो कि पूरी शक्ति से गिद्धराज का मुकाबला करें, हम शीघ्र ही वहाँ पहुँच रहे हैं। पूरी तैयारी के साथ नागराज और नागकेतु युद्ध स्थल में पहुंचकर गिद्धों से युद्ध करने लगे। मारो, नागों को पकड़ो और नाग हमारा भोजन है, बचाओ, हाय। तभी नागराज को देखते ही गिद्धराज ने अपना अपने सैनिकों से कहा, सैनिकों, नागराज को घेर लो, पकड़ो पकड़ो, नागराज को घेर लो। उधर नागकेतु ने नागराज को गिद्धों से घिरा देखा तो वह पिताजी को गिद्धों ने घेर लिया, मुझे उनकी सहायता के लिए उनके पास जाना चाहिए। सैनिकों, टूट पड़ो इन गिद्धों पर, महाराज को बचाओ। नागकेतु बहुत से नाग सैनिकों के साथ गिद्ध पर टूट पड़े, मारो, महाराज को बचाओ। लेकिन वह अंततः नागराज के पास नहीं पहुँच पाया। बहुत से नाग सैनिकों को मारकर गिद्धराज नागराज को पकड़कर ले गया। ओह, गिद्धराज महाराज को भी पकड़कर ले गया। ओह, अब हम कैसे जीवित रहेंगे? ऐसे तो एक दिन गिद्धराज पूरी जाति को समाप्त कर देगा। नागकेतु जब महल में लौटा, बेटे महाराज को बेटे महाराज को गिद्धराज पकड़कर ले गया। अब नागलोक का क्या होगा? क्या हम सब गिद्धों का शिकार बन जाएँगे? माँ, यह सब अनर्थ नागप्रिय के नागलोक में नागलोक में जाने के कारण हुआ है। यदि वह यहाँ होती तो ऐसा कभी नहीं होता। वह अवश्य ही पृथ्वी पर किसी संकट में फंस गई होगी, उसे खोजकर लाना होगा, अन्यथा गिद्ध के हाथों से कोई नाग जीवित नहीं बच सकेगा। हमें कल सुबह नागप्रिय को ढूँढने पृथ्वी पर जाऊँगा। अगले दिन सुबह होते ही नागकेतु नागप्रिय को ढूँढने निकल पड़ा। महर्षि के आश्रम पर पहुंचकर जब नागकेतु ने उस स्थान की दुर्दशा देखी तो बुरी तरह कांप कर रह गया। अवश्य ही यहाँ कोई भीषण युद्ध हुआ होगा। यज्ञवेदी पर पड़े हुए मृत जानवरों के शव इस बात का सबूत है कि गिद्धराज ने ही इसे अपवित्र किया होगा। लेकिन नागप्रिय का क्या हुआ? वह कहाँ चली गई? अचानक तभी नागकेतु को महर्षि की बात स्मरण हो गई। अगर नागप्रिय की अठारह वर्ष की आयु में नागप्रिय का विवाह पृथ्वी लोक में किसी राजा से होने का योग है। अरे हाँ, याद आया, इसी वर्ष नागप्रिय के अठारह वर्ष में पदचरण किए थे। कहीं महर्षि की भविष्यवाणी सच तो नहीं हो गई? मुझे पृथ्वी पर ही नागप्रिय को ढूंढना चाहिए। पृथ्वी लोक में नागप्रिय को ढूंढता हुआ नागकेतु एक दिन सा, सारंग नगर पहुँच गया। नगर के बाहर अपने रथ को छोड़ अपना रूप परिवर्तित कर नागकेतु नगर में पहुँचा।
अभी कुछ कदम ही वह आगे बढ़ा था कि लोगों की आवाजों ने उसे चौंका दिया। हटो हटो, महाराज अपनी रानी के साथ रथ पर आ रहे हैं। अरे हटो ना। हैं? और जब रथ उसके सामने पहुँचा तो वह पलक पलक उसे देखना ही रह गया। नागप्रिया? रथ काफ़ी दूर जा चुका था और आश्चर्य में डूबा नागकेतु मूर्ति सा बना खड़ा था। अरे भाई, क्या रानी की सुंदरता को देख रहे हो तुम? मंत्रमुग्ध हो गए? नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं तो यह जानना चाहता था कि महाराज ने कब विवाह किया। अच्छा तो यह बात है। लगता है तुम इस नगर में के बाहर से आए हो भैया। हमारे महाराज ने कुछ दिन पहले ही इस सुंदर युवती से विवाह किया है और इस आदमी से विदा लेकर नागकेतु चल दिया। महल की ओर चलते ना हुए नागकेतु सोच रहा था, नागप्रिय ने महाराज से विवाह कर लिया तो वह मेरे साथ नागलोक लौटने से इनकार कर देगी और उसके उसके नहीं जाने से नागलोक बच नहीं सकेगा। ओह, मैं क्या करूँ? नागप्रिय को कैसे ले जाऊँ? मुझे नागप्रिय को यहाँ से ले जाने के लिए कोई उपाय सोचना पड़ेगा। महल के मुख्य द्वार पर पहुँचते ही नागकेतु ठिठक कर रुक गया। ओह, ऐसे मुझे महल में कौन जानेगा? मैं आज रात को महल के पीछे की ओर से भीतर जाकर नागप्रिय को मिलूँगा। और और उस रात एक खिड़की के रास्ते नागकेतु महल में प्रविष्ट हुआ और फिर सभी कक्षों में नागप्रिय को देखते हुए नागकेतु राजा के कक्ष, शयन कक्ष में पहुँचा ही गया। अरे, यह तो सो रही है, पास में राज, राजा भी सो रहा है। मैं इसे जगाकर दूसरे कमरे में ले जाता हूँ। नागकेतु ने नागप्रिय के जगाया तो वह उसे देखते ही बुरी तरह चौंक पड़ी। भैया! नागकेतु ने संकेत से उसे दूसरे कक्ष में चलने के लिए कहा। दूसरे कक्ष में पहुंचकर, नागप्रिय, मैं तुम्हें लेने आया हूँ, नागलोक लौट चलो। तुम्हारा वहाँ नहीं रहने से गिद्ध बार बार आक्रमण कर करके बहुत हानि पहुँचा रहे हैं। लेकिन भैया, अब मैं वापस नहीं जा सकती हूँ, राजा से मेरा विवाह हो चुका है। उधर उधर राजा पीयूषधर की अचानक आँख खुली तो वह बिस्तर पर मधुप्रिया को न देखकर चौंक पड़ा। अरे, मधुप्रिया कहाँ चली गई? राजा शयन कक्ष से बाहर निकला तो बराबर के कक्ष में आती आवाजों ने उसे चौंका दिया। जानता हूँ नागप्रिय, लेकिन तुम नहीं जानती कि गिद्धराज पिताजी को भी उठाकर ले गए हैं और अगर तुम मेरे साथ नहीं गई तो नागलोक में कोई नाग जीवित नहीं बचेगा। और तभी राजा उस कक्ष में कक्ष के दरवाजे पर पहुँचा। अरे, यह मैं क्या देख रहा हूँ? मेरी पत्नी मधुप्रिया नागकन्या है। ओ भगवान, यह कैसी लीला है? अंदर ओह, मैं क्या करूँ? तुम्हें कैसे बताऊँ? मैं बहुत मजबूर हूँ भैया, मैं यहाँ से नहीं जा सकती। पूरे नागलोक के नागों की हत्या हो जाने से भी बड़ा कौन मजबूरी हो सकता है नागप्रिय? अगले क्षण वे दोनों राजा के आते देख बुरी तरह से चौंक पड़े। उससे उसकी सबसे बड़ी मजबूरी यह है कि यह मेरी पत्नी है, मेरी आज्ञा के बिना यह कहीं नहीं जा सकती और अब मैं इसे अभी नागलोक, कभी नागलोक जाने नहीं दूँगा। महाराज, अगर नागप्रिय नागलोक नहीं गई तो गिद्ध सब नागों को मारकर खा जाएँगे। आपको नागप्रिय को जाने की आज्ञा देनी ही होगी। नहीं, मैं इसे कभी भी नागलोक जाने की आज्ञा नहीं दे सकता। लेकिन महाराज, हम क्या करें? इसके वहाँ नहीं रहने से हमारा सर्वनाश हो जाएगा। वर्षों पहले हमारे पूर्वजों के पास एक चित्रक मणि थी जिससे हम अपनी रक्षा करते थे, लेकिन एक बार उल्लू राज से आक्रमण कर करवाकर गिद्धराज ने हमसे वह मणि छीन ली। उसके बाद गिद्धराज के आक्रमण को रोकने के लिए हमने ब्रह्मा की पूजा की। पूजा करने करके वरदान में नागप्रिय को प्राप्त किया। अगर यह भी पृथ्वी पर रहेगी तो नागों की रक्षा कौन करेगा? अगर मैं गिद्धराज से तुम्हारी चित्रक मणि वापस ले आऊँ तो क्या फिर तुम नागप्रिय को अपने साथ नहीं ले जाओगे? नहीं नहीं, फिर भला मैं क्यों नागप्रिय को ले जाऊँगा? लेकिन महाराज, गिद्धराज बहुत शक्तिशाली है, उसके युद्ध करके चित्रकमणि लाना सरल काम नहीं है। गिद्धराज कितना भी शक्तिशाली क्यों ना हो, मैं उनको युद्ध में पराजित करके चित्रकमणि अवश्य ले आऊँगा। तुम बस मुझे गिद्धलोक जाने का मार्ग बता दो। महाराज, मेरा रथ आपको गिद्धलोक में पहुँचा देगा। पृथ्वी लोक से जाने का प्रबंध तो हो हो गया, लेकिन वह पहुंचकर गिद्धराज को पराजित करना सरल नहीं था। राजा यह सोच सोचकर परेशान हो रहा था। उसे कुलगुरु का ध्यान आया। अरे हाँ, कुलगुरु ही मुझे गिद्धराज को पराजित करने का कोई तरीका बता सकते हैं, मुझे उन्हीं के पास जाना चाहिए। और यह सोचकर राजा कुलगुरु के पास पहुँचा। उन्हें सारी कहानी सुनाकर कहा, कुलगुरु, अब आप ही बताएँ कि गिद्धलोक में जाकर गिद्धराज से उस नागमणि को कैसे ला सकता हूँ? राजन, पृथ्वी पर गिद्धों को गाजर मूली की तरह काट सकते हो, लेकिन गिद्धलोक में उन गिद्धों की शक्ति मनुष्य से अधिक हो जाती है। तुम सेना लेकर भी उस लोक में नहीं जा सकते हो। लेकिन मैं गिद्धराज से उस मणि को कैसे ला सकता हूँ? अगर मैं उस मणि को नहीं ला सका तो नागकेतु नागप्रिय को वापस ले जाएगा। राजन, हम तुम्हें ऐसा ऐसा दिव्य अस्त्र देंगे जिसकी शक्ति से गिद्धराज के पंख चिपक जाएँगे और फिर वे उड़ नहीं सकेंगे। ऐसे में तुम उन्हें सरलता से मार सकते हो, लेकिन उसके लिए हमें पहले यज्ञ करना होगा। अगले ही दिन कुलगुरु ने यज्ञ आरंभ किया। यज्ञ के पूरा होने पर यज्ञ कुंड के अग्नि में एक दिव्य शस्त्र प्रकट हुआ।
कुलगुरु ने उस दिव्य अस्त्र को राजा पीयूषधर को देते हुए कहा, राजन, इस दिव्य अस्त्र की शक्ति के सामने गिद्ध ठहर नहीं पाएँगे। अगले दिन सूर्योदय होते ही राजा पीयूष ने गिद्धलोक के लिए प्रस्थान किया। गिद्धलोक पहुँचते ही सैकड़ों गिद्धों ने राजा पीयूष पर आक्रमण किया। ओह, लगता है गिद्धों को मेरे आगमन का पता चल गया है। इनके समीप जाने आने से पहले ही मुझे दिव्यास्त्र का उपयोग करना चाहिए। लेकिन गिद्ध अभी पास आते कि दिव्यास्त्र से निकली अलौकिक बूंदों ने उनके पंख को चिपका दिया। अरे, यह क्या हुआ? हाय, मैं उड़ू कैसे उड़ू कैसे? ओह, मेरे तो पंख चिपक गए। हाय, मैं गिरा। पंख के चिपकते ही गिद्ध नीचे गिरते तो राजा तलवार से उन्हें टुकड़े टुकड़े कर देता। खच, आ, ओह। कुछ ही देर में गिद्धराज स्वयं वहाँ पहुंचकर पीयूष धर से युद्ध करने लगा, लेकिन राजा ने उसके पंख को भी चिपका दिया। ओह, इसने किसी अद्भुत शक्ति से मेरे पंख को चिपका दिया है। ओह। तलवार के प्रहार से बहुत से गिद्ध मौत के मुँह में समाते चले गए। आ आ आ आ। अपने सैनिकों को भारी संख्या में मरते देख क्रोधित हो गिद्धराज ने नागरथ के नागों के टुकड़े टुकड़े कर डाले। ओह ओह, इसने नागों को मार डाला। क्रोधित हो राजा पीयूष ने बहुत से गिद्धों को मारकर मारकर गिरा दिया। इस, इसने मेरे इतने सैनिकों को मार डाला, अब यह मुझे भी मार डालेगा, मुझे अब भाग निकलना चाहिए। और अवसर पाकर गिद्धराज वहाँ से भाग निकला, लेकिन राजा पीयूष ने तेजी से दौड़कर उसे रोक लिया। अब बचकर कैसे जाओगे गिद्धराज? अंतिम समय में अपने ईश्वर को स्मरण कर लो। यह कहते हुए राजा ने तीव्र प्रहार शुरू कर दिया। ओह ओह, बचाओ। अपने बच, बचने का कोई उपाय ना देखकर गिद्धराज राजा के पाँव में गिर पड़ा। मुझे क्षमा कर दो राजा, मैं आपका दास हूँ। आप चाहो तो यहाँ के राजा बन जाओ, मुझे यहाँ का राजा नहीं बनना। मैं तो वह chitrakamani और नागराज को लेने आया हूँ। उन दोनों को लौटाने के साथ तुम यह भी कसम खाओ कि कभी नागलोक पर आक्रमण नहीं करोगे तो मैं तुम्हें जीवन दान दे सकता हूँ। मैं नागराज और chitrakamani को लौटाने के साथ यह भी कसम खाता हूँ कि कभी नागलोक पर आक्रमण नहीं करूँगा। राजा पीयूष को अपने महल में ले जाकर गिद्धराज ने chitrakamani उसे सौंप दिया और राजा को मुक्त, नागराज को मुक्त करा दिया। नागराज के साथ राजा पीयूषधर ने पृथ्वी की ओर प्रस्थान करना चाहा तो गिद्धराज, तुमने मेरे नागरथ को नष्ट कर दिया, अब हमें अपने पृथ्वी लोक में कैसे जाऊँगा? राजन, आप उसकी चिंता ना करें, आपने मुझे काल के हाथों से मुक्ति दिलाई है, मैं आपको पृथ्वी पर पहुँचा दूँगा। ऊपर की ओर हाथ उठाते ही नागराज ने धीरे से कुछ बुदबुदाया ही था कि तभी वहाँ पर एक नागरथ प्रकट हो गया।
उस नागरथ पर नागराज के साथ राजा पीयूषधर ने प्रस्थान किया। नागराज के साथ लौटते हुए राजा पीयूषधर ने नागप्रिय से विवाह की सारी कहानी सुना दी। राजन, तुम कितने अच्छे हो, शक्तिशाली हो। तुमने भयंकर गिद्धराज से बचकर, बचाकर मुझे नया जीवन जीवन ही नहीं दिया, बल्कि चित्रक मणि लाकर पूरे नागलोक को बचा लिया है। पृथ्वी नागरथ पृथ्वी पर पहुँचा तो सब उसे देखकर खुशी से नाचने लगे। नागप्रिय और नागकेतु की खुशी की सीमा ही ना रही। पिताजी, आप कुशल लौट आए। ओह, आज मैं कितनी खुश हूँ। तुम्हारे विवाह की खबर सुनकर खुशी तो आज मुझे सबसे ज़्यादा हो रही है। और फिर विदा के समय बेटी आयुष्मान आयुष्मान सौभाग्यवती हो, अपने पति को खूब सेवा करके नागलोक का नाम उज्जवल करना। नागरथ तीव्र गति से नागलोक की ओर उड़कर चल दिया। समाप्त। चलिए दोस्तों, ये कॉमिक्स यहाँ समाप्त होती है। मिलते हैं फिर किसी ऐसे ही अच्छे से कॉमिक्स में, अच्छे से भाग में। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे दोस्तों, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी कॉमिक्स अपलोड करते रहें। चलिए फिर मिलते हैं किसी अच्छे से कॉमिक्स के अच्छे से भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद, विदा।